Institute of national importance यानी आईएनआईज में एम्स के साथ साथ एक और कॉलेज का नाम आता है, that is JIPMER. NEET के एग्जामिनेशन में टॉप रैंकर्स हमेशा से ही एम्स के साथ साथ JIPMER को प्रेफर करते हैं अपने एमबीबीएस के अलॉटमेंट के लिए। 2022 में JIPMER Pondicherry और JIPMER Karaikal का कट ऑफ कितना था, किस रैंक पर क्लोज हुआ था। 2023 में रिजल्ट आ जाने के बाद जब नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत ज्यादा है, इस केस में क्या कट ऑफ Expected है इन दोनों ही कॉलेजेस की, मिनिमम किस मार्क्स पर एडमिशन पॉसिबल है डिफरेंट कैटेगरीज के स्टूडेंट्स का, कंप्लीट डिटेल राउंड वाइज क्या स्कोर रह सकता है JIPMER Pondicherry एंड JIPMER Karaikal में, आपके साथ शेयर करेंगे इस छोटे से वीडियो में। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको नॉन स्टॉप लगातार मिलते रहें। Medica Wing की ओर से मैं हूं अमित, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने most favourite NEET informative channel Medica Wing में। गाइस, बात हो रही है JIPMER Pondicherry एंड JIPMER Karaikal की। ये दोनों ही आईएनआईज हैं यानी इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस, और इन आईएनआईज में JIPMER Pondicherry एंड Karaikal AIIMS के साथ साथ इसको बहुत से स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं just because of INI city का जो कोटा होता है पीजी का उसके लिए, and the quality of education always maintained in JIPMER Pondicherry and JIPMER Karaikal. अब JIPMER Pondicherry का जो कट ऑफ है वो ऊपर जाता है, Karaikal कैंपस का जो कट ऑफ है वो थोड़ा सा डाउन जाता है। इस वीडियो में हम आपके साथ सिर्फ Open सीट के जो कट ऑफ है सिर्फ उसको शेयर कर रहे हैं। जो इंटरनल 50% सीट्स होती है Pondicherry के यूनियन टेरिटरीज के स्टूडेंट्स के लिए, वो हम आपके साथ इसमें शेयर नहीं कर रहे हैं। हम सिर्फ और सिर्फ जो Open सीट्स हैं उनके लिए, यानी जो जिन सीट्स में ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स एलिजिबल होते हैं, सिर्फ उन्हीं सीट्स के बारे में क्या कट ऑफ Expected है वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, राइट। 2022 में JIPMER Pondicherry में जो मार्क्स रिक्वायर्ड था जनरल कैटेगरी के लिए, that was in round 1 690, rank 302 था जनरल Open कैटेगरी का राउंड 1 में। ओबीसी 764 पर जो रैंक था और मार्क्स उस समय था 680, ईडब्ल्यूएस के लिए 675, लेकिन एससी एसटी के लिए यह था 637 एंड 622। नो डाउट की this was the highest cut off. अगर हम एम्स के बाद देखें तो JIPMER का बहुत ऊपर कट ऑफ जाता है। अब 2023 में जब स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा पार्टिसिपेट किए हैं और क्वालिफाइड भी बहुत ज्यादा हुए हैं, तो उस केस में जो राउंड 1 में Open कैटेगरीज के लिए मार्क्स Expected रह सकता है that is 700। 700 के नीचे JIPMER Pondicherry में राउंड 1 में एडमिशन होना मुश्किल है Open कैटेगरीज के लिए यानी जनरल के लिए। ओबीसी के लिए 690 और ईडब्ल्यूएस के लिए 685 रह सकता है। एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए 650 एंड 640 रह सकता है 2023 में। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स जो हैं उनके बहुत ही कम मार्क्स पर एडमिशन होते हैं, नो डाउट, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी के हमेशा कम होते हैं, कंपटीशन इनके बीच में कम होता है। तो ऐसे केस में JIPMER Pondicherry में ओबीसी, ईडब्ल्यूएस या फिर एससी पीडब्ल्यूडी के लिए जो स्कोर रह सकता है that is 425 plus, 323 plus और 323 प्लस एससी और एसटी दोनों के केस में, राइट। ओबीसी और एससी का सेकंड राउंड में अगर हम कट ऑफ की बात करें कि सेकंड राउंड में क्या हो सकता है, then guys 695 round 2 में ओबीसी का और एससी का 686। मॉपअप राउंड में ये थोड़ा सा डाउन होगा लेकिन बहुत ज्यादा नीचे जाने की उम्मीद नहीं है। 670 ओबीसी के लिए। जनरल का अलॉटमेंट नंबर ऑफ सीट के वैकेंट अगर होती है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि जनरल की सीट जो है वो JIPMER Pondicherry में सेकंड या फिर मॉपअप राउंड में वैकेंट होके आती है, ऐसा बहुत ही कम होता है। सो इस वजह से कि मॉपअप राउंड में या फिर स्टे वैकेंसी राउंड में जनरल की सीट क्या वैकेंट होके आएगी, then possibilities इसकी ना के बराबर है। सो जनरल यानी ओपन के कैंडिडेट उनको फोकस करना पड़ेगा कि राउंड वन में ही अगर सिलेक्शन हो जाता है तो well and good, otherwise second and mop up round में जनरल स्टूडेंट्स के लिए चांसेस JIPMER Pondicherry में कम होंगे। अब अगर हम बात करें JIPMER Karaikal का, JIPMER Karaikal में नो डाउट की कट ऑफ जो है थोड़ा सा डाउन जाता है। राउंड वन में 2022 की अगर आप इस वक्त देख रहे हैं बैकग्राउंड में 661 था राउंड वन में ओपन कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए 655, एससी के लिए 580, एसटी के लिए 537, ईडब्ल्यूएस के लिए था 646। लेकिन 2023 में रैंक इसी के आसपास, जिस रैंक में 2022 में अलॉटमेंट हुआ था इस बार भी उसी के आसपास ही अलॉटमेंट होगा, लेकिन इस रैंक पर स्टूडेंट्स के मार्क्स बहुत ज्यादा है। इस केस में अगर हम मार्क्स वाइज देखेंगे तो कट ऑफ ऊपर जाएगा, लेकिन रैंक वाइज कट ऑफ वो दो चार रैंक का अंतर आ सकता है, डाउन होने की उम्मीद है। ऐसे में जो 2023 के एक्सपेक्टेड स्कोर होगा that is 671 JIPMER Karaikal के लिए ओपन कैटेगरीज के लिए, ओबीसी के लिए 665 और ईडब्ल्यूएस के लिए 657 प्लस, एससी और एसटी के लिए 597 और 558 प्लस हो सकता है JIPMER Karaikal कैंपस के लिए। सेकेंड राउंड में नंबर ऑफ सीट्स जितनी वैकेंट होके आएगी उसके हिसाब से चांसेस बनेंगे। JIPMER Karaikal एक ऐसा कैंपस है जहां पर सेकेंड राउंड में ओपन और बाकी सारी कैटेगरीज के लिए सीट ओपन होकर आती हैं, तो वहां पर आपका मार्क्स अगर थोड़े बहुत कम होते हैं राउंड वन के हिसाब से जब आप कंपेयर करेंगे, then second round में अगर ओपन 660 प्लस है JIPMER Karaikal के चांसेस है। ओपन के बाद ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 654 और 650 के ऊपर अगर मार्क्स हैं, नो डाउट कि आप सेफ रहेंगे JIPMER Karaikal के कैंपस के लिए। मॉपअप राउंड की अगर हम बात करें, सब कुछ डिपेंड करेगा नंबर ऑफ सीट्स के ऊपर कितनी वैकेंट होके आती है। अगर आ जाती है सीट, स्टूडेंट्स अगर अलॉटमेंट के बाद भी उसको छोड़ देते हैं, एडमिशन नहीं लेते हैं, then उस केस में ये कट ऑफ डाउन होके नीचे आ सकता है। जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है लास्ट कॉलम में आप देख सकते हैं कि यहाँ तक ये राउंड वाइज जो है कट ऑफ खींच के आ सकता है डिफरेंट कैटेगरीज के स्टूडेंट्स के लिए। NEET 2023 में एक्सपर्ट की गाइडेंस आपको काउंसलिंग में चाहिए, कॉलेज की लिस्ट कैसे आपको प्रिपेयर करनी है, साथ ही साथ क्या है कॉलेजेस के अपडेट्स, फी स्ट्रक्चर और इसके अलावा क्या है अलॉटमेंट के चांसेस आपके अपने रैंक पर। अगर आप एक्सपर्ट की गाइडेंस चाहते हैं Medica Wing की टीम की ओर से डाउनलोड कीजिए Medica Wing का ऐप जो कि अवेलेबल Google play store पर। 2020, 21, 22 के जितने भी कट ऑफ है ऑल ओवर इंडिया के government colleges plus institute of national importance, JIPMER और बीएचयू, एएमयू, एम्स, इन सभी के कट ऑफ पीडीएफ के तौर पर अवेलेबल है Google play store पर हमारे ऐप में। आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं।
ऐप को डाउनलोड करने का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ आप नॉर्मली प्ले स्टोर पर Medica Wing NEET counselling app search करके भी आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आपका कोई क्वेश्चन है, कुछ पूछना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए या फिर स्क्रीन पर जो नंबर शो हो रहा है इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। Stay tuned with us. Thank you for watching Medica Wing. Thanks a lot.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Medica Wing को और करें अपने NEET counseling का सपना साकार। Download the app now.